नमस्कार वास्तु के अनुसार द्वार यूजना वैसे तो वास्तु में वास्तु प्रुष के 32 पदों का वर्णन है उसको में आगामी अंक्य होताएंगे लेकिन घर में कितने द्वार होने चाहिए एक खक्ष में कितने द्रवाजे होने चाहिए और क्रम क्या होता है ये के अनुसार वास्तु सास्तर के अनुसार घर में विशम संख्या में दरवाजे नहीं होने चाहिए हैं विशम अर्थात एक तीन पाच साथ आदिग दो दरवाजे अथवा सम अंकों के दरवाजे अच्छे होते हैं दो चाह छे आठ एक अक्ष में दो दरवाजे से जादनी हो चाहिए नहीं तो सारी कि सारी नेगेटिव एनर्जी आपकी ही आ जाएगी ध्यान लखें कि घर में प्रवेश के सामने दो अत्वा तीन द्रवाजे एक साथ ना हो इससे जो पोजिटिव किरने हमारे घर में आती हैं वो टकरा करके इसकी देवा पिसल जाती हैं इससे हमें प सब्सक्राइब आती है जान लखें घर का दर्वाजा उस पर जो किवार लगते हैं वो अंदर क्यों खुले बाहर को खुलने वाला दर्वाजा अथ्वा जाल अच्छाने होता जाल ही अगल आते हैं अग्सादेश्टे तो जाली खोल सकते हैं खुश समय के लिए लेकिन दर जाल तर्वाजा अंदर की ओर नर्य चाहिए इस घर में पोजिटीव एनर्जी आती है जो घर के अंदर पाूज़ी आती है घर में अभार फावित रहती है ओर घर डेलोग पसंद रहते हैं दूसरे घर के जो जो द्रवाजे है उनमें जो क्रिवार लगे हैं खोलते समय ब तो उसके लिए ग्रीज तेल आदी लाते रहें जिस्से की आवाज न करें आवाज करने बारे दर्वाजों से घर की नेगर्टिव एनर्जी उत्पन हो जाती है लोग द्धैरिय कम हो जाता है और अपने आपको वह गुष्चे पर कंटूर ने कर पाते हैं इसलिए दर्वाज हमेशा दो चार चाही रखें पूरे घर में भी विसम संख्याना हो तो सम हो मुख्य दर्वाजा तो एक ही ओन चाहिए लेकिन अगर लगता है कि दो आवस्चक हैं तो एक साइड में छोटा दर्वाजा बना सकते हैं लेकिन घर में कक्षों के नुसार एक से अलावाद दो बंद होने चाहिए लेकिन अवश्चे के प्रकास आता रहे जाद द्रवाजे ना हों जाद खड़कीय ना हों, वैसे तो साउथ वैस में द्रवाजा बनाना वास्तु के नियमों की उरुद है, उत्तर और बश्चिन साराहएवव में भी आप खड़कीय होना सकते हैं, यदि आप गर में साउथ वैस में बड़ी खड़की है तो उससे को मोटे परदों से ढख दें इसलिए आज की इस वास्तु अंक में इतना ही धन्यवाद है